गुलबर्गा शहर के हागरगर रोड नोबल पैलेस पंक्शन हॉल के अपोजिर एक बॉली में हमजा नामी 11 साला लड़का डूबने से मौत हुई है पर अब तक लड़के की डेड़ बॉडी नहीं मिली लगातार पिछले 4-5 घंटों से फायर बिगेट टीम डेड़ बॉडी की तलाश कर रही है पर बॉडी में कंजाल जादा होने की वज़ा से डेड़ बॉडी को धूनने में मुश्किले आ रही है यह पहली बार नहीं है हर बार जब कोई बॉडी में गिर जाता है तो डेड़ बॉडी को निकालने के लिए एक या दो दिन से ज्यादा का वक्त गुजरते देखा गया है अफसोस की बात यह है कि गुलबरगा फायर बिगेट वालों के पास कोई अडवांस अक्यूपमेंट्स नहीं है जिससे रेस्क्यू अपरेशन के लिए आसानी हो सके यह मौजुदा हुकूमत और अलेक्टेट रिपर्जेंटिटिव की जिम्मेदारी है कि वो फायर बिगेट वालों को मौडन दौर के अडवांस अक्यूपमेंट्स फरहाम करा है ताके लोगों को प्राब्लम ना हो गुलबर्गा शहर के हागरगा रोड सपना बेकरी के खरीब नोबल पैलेस फंक्चन हाल के अपोस्जिट बॉली में हमजा नामी 11 साला लड़का गिर गया है ये लड़का मालगती रोड का रहने वाला है लड़के के परिवार और महले वाले परेशान है और इंतिजार कर रहे हैं लड़के के डेड़ बॉडी को निकालने के लिए अब तक 4-5 घंटे गुजर गये हैं और आगे अभी कितना वक्त लगेगा इसका इंतिजार है लोडने कीतना वड़के के लिए खिर नगदी एक जोड़का मैं यड़के के लिए जड़के को अब।